तो हाई गाईस तो आज हम सॉल्ट परने के क्वेश्चिन नंबर भी फिक्सियू कोर्स वर्स रामिट 663 का काफी असान क्वेश्चिन था मुश्किल नहीं था एक वात का ध्यान दखे इसमें ना बैक ट्रैकिंग रिकर्शन या डीपी बैसे कुछ नहीं लगे काफी सिंपल क और यहां यहां हर सारे ब्लॉक है कि इसे हम एक इस टाइप के आप पोल सकते हैं कि होगा ठीक है और लास्ट में यहां पर काउंटर है और उसे कहीं से भी ज़रूरी नहीं कि इसका आप गलती कहा हुआ होगा कि आप यह लाइंग पढ़ना छोड़ दिया होंगे कहां दिखाता हो इसका मतलब क्या है कि अगर आप इसको यहां आना चाहिए ठीक है आप सिर्फ नहीं है दिक्कत बहुत लोग का यहां आया होगा और इसी लिए तो क्या बोलता है अगर अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें करना क्या है कैसे करना है और पहले जो बात है वह माल यह बैग जो है वह या तो सिर्फ राइट जाएगा या तो डाउन जाएगा ठीक है वो इधर या इधर या उपर उपर नहीं जा सकता है ठीक है या तो लेफ्ट रूपर नहीं जा देखता है या तो फिर राइट जाएगा या फिर दाउन जाएगा ऐसे ओं तो यही कहना है अब यही यही चुभण है न कि अगर सिर्फ दो ही घ्रेक्षंट दा सकता है यही सबसे असान कर दया, question को और कुछ नहीं कर रहा है, बहुत असान है, तो back को यहाँ पहुचने के लिए, क्या होना चाहिए पर ध्यान रखिए, अगर back को यहाँ पहुंचना है, तो यह वाला새 cell है, इसमें down होना चाहिए, क्योंकि यहाँ से down आगा तभी पहुंचेगा, और यह वालों सेल है इसमें राइट होना चाहिए ही ठीक है ताकि यह इधर आएगा तो इतना ही है और एक बात का ध्यान रखना है कि जो बैक है वो गिर ना जाया तो गिरने से बचाने के लिए क्लिए क्या करना पड़ेगा कि हमें कोई भी इधर यह राइट अगर रहेगा तो यहां से जाय के गिर जाएगा न ले बचांथे ऊजर ने फिर न न kulli जो है यहां यहों आएगा और सीधा यहां आजाएगा और गिरने का एक लिखिसा करना और देटेटर के लिखांगर वहार 2 एक और तरह गर नफ verste ये इतर के लिखांगर पहर पांगर भी Silk पॉसिभल नहीं है इसर बचाने के लिए, क्या करना होगा कि अजर हम यहाट लिखेंगे तो इक गर के लॉस्ट हो जाएगा जो करना नहीं है तो क्या करेंगे इस इधर जितने भी डी है उसको हम आ रो में सारा जो जितना भी element है वो आपका होना चाहिए और जो last column है ठीक है last column उसमें जितना भी element होना चाहिए वो होना चाहिए दी वस्य ही condition में चोटा सा दो तो और कुछ नहीं है बहुत simple सा है अगर माल जी और भी कुछ रहा है तो क्या होगा जैसे माल यहां आर है यहां डी है यहां आर है यहां डी माल लिजिए तो कैसे घूंगा हमके यहां तो इस बेट पर पहुंच जाएगा यहां तो वह यह वाली जो बेल्ट है इस पर पहुंच जाएगा यहां से ऐसे भी निकल पहुँचेगा और पूरा जाउन आए तो कहीं ना कहीं से वह लाश्ट रो या फिर लास्ट कॉलम में अएगा और इससे विगा और इससे भी सिर्फ सब्राइट कर दिया तो यह भी कांटर पायगा तो यह जो box है तो इसका कहने का मतलब नहीं है उसे हमने समहल लिया है वह हम देख लिया है बाकी तुम देख लो तो हमें सबसे minimum number of step कितना होगा जितना भी यहां पर डी थाउस को आर करना हो जितना भी यहां पर आर थाउस को डी करना हो सही simple सा था तो आईए मैं आपको इसा code दिखा देता हूं code में कहा है तो code देखें यहां क्या दिया है यह सब तो input-unput normal है यहां आपने वो जो 2d array उसमें input ले दिया और कुछ नहीं कहा है अब यहां देखें for int i is equal to 1 i less than n minus 1 और i plus plus ठीक है अब देखिए अब यहां क्या दिया है if if a steer of i or m is not equal to d यह क्या है counting d in last row ठीक है अगर last row में d नहीं है कोई block में तो उस block को change करना होगा और हमें क्या करेंगे हम counter को plus plus कर देंगे ठीक है अब यह number of d को जो d r से d change करें उसके लिए है अब यहां क्या करें counting r in the last row अगर यह r नहीं है तो हमें इसको r करना है रो में last row में अगर r नहीं है तो उससे r करना था यहां हमने पहले देखा उसी को y plus plus कर दे रहे है यह total number of r change होगी और यहां पर सिर्फ y कर दे रहे है और x plus y बस simple जगा कुछ नहीं था इतना ही था अब बाइब कर देगा तो तब तक अपना जयान रखें सिफ रहे और बाइबाइब कि अ कि अ कि अ कि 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 कि